महज 18 साल की उम्र में क्राइम की दुनिया में कदम रखने वाला नीरज सहरावत उर्फ neeraj bawana एक बार फिर से चर्चा में है। उसे दिल्ली की एक अदालत ने मकोका से बरी कर दिया है। neeraj bawana जल्द ही जेल से बाहर आ जाएगा। neeraj bawana के हक में आया ये फैसला दिल्ली पुलिस की एंटी टेरर यूनिट के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। बताया जा रहा है कि जिस मामले में उसे मकोका से बरी किया गया है, उसे दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने साल 2015 में दर्ज किया था। neeraj bawana के गैंग में 300 से ज़्यादा शूटर्स हैं। आइए जानते हैं कि वो कौन है neeraj bawana जिसकी दिल्ली एनसीआर में तूती बोलती है। दिल्ली पुलिस के सूत्रों के मुताबिक neeraj bawana ने साल 2004 में एक हत्या की और फिर वो राजधानी का सबसे बड़ा गैंगस्टर बन गया। अत्याधुनिक हथियारों के शौकीन neeraj bawana gang के पास अमेरिकी ऑटोमेटिक हथियार भी हैं। सच बात तो यह है कि नीरज को दिल्ली शहर में फिरौती का किंग भी कहा जाता है। उस पर हत्या के अलावा जबरन उगाही और अपहरण समेत 100 से ज़्यादा मामले दर्ज हैं। neeraj bawana की एक समय क्राइम की दुनिया में तूती बोलती थी। दिल्ली पुलिस ने बहुत ही हद तक उस पर लगाम लगाई है, लेकिन फिलहाल नीरज जेल से ही अपना गैंग चला रहा है। neeraj bawana का क्राइम की दुनिया का कितना बड़ा नाम है वो इस बात से पता चलता है कि उसका नाम एक बार अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम की डी कंपनी से भी जुड़ चुका है। ये भी कहा जाता है कि छोटा राजन की हत्या के लिए पाकिस्तान में बैठे दाऊद इब्राहिम से कांटेक्ट किया गया था। आपको बता दें कि एक समय छोटा राजन और दाऊद इब्राहिम दोनों ही एक ही गैंग में थे और साथ में काम करते थे। मुंबई में हुए दंगों के बाद दाऊद इब्राहिम और छोटा राजन में विवाद हुआ और दोनों अलग-अलग हो गए। दिल्ली का दाऊद नाम से चर्चित neeraj bawana ने पिछले साल हुए सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या का जिम्मा लेने वाले लॉरेंस बिश्नोई गैंग को सिर्फ दो दिन में ही बदला लेने की धमकी दी थी। इसके बाद पंजाब और हरियाणा के साथ दिल्ली पुलिस भी चौकन्नी हो गई थी। आरोप है कि पिछले साल पंजाब में बिश्नोई गैंग ने सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या करवाई थी। इसके बाद से neeraj bawana बदले की आग में सुलग रहा है। neeraj bawana के बम्बीहा गैंग से दोस्ताना कांटेक्ट हैं। ऐसे में बिश्नोई गैंग ने साल 2021 में हुई एक हत्या का बदला लेने के लिए सिद्धू को मारने का दावा किया था। इसके बाद neeraj bawana gang ने सिद्धू मूसेवाला की हत्या का बदला लेने की कसम खाई थी। यही वजह है कि दिल्ली की तिहाड़ जेल में neeraj bawana और लॉरेंस बिश्नोई को अलग-अलग जेलों में रखा गया है। दोनों ही एक दूसरे के तगड़े प्रतिद्वंदी माने जाते हैं। neeraj bawana एक समय दिल्ली का एक छोटा मोटा बदमाश हुआ करता था। शुरुआती दौर में वो सुरेंद्र मलिक उर्फ नीतू दाबोदिया के लिए काम करता था। इसके बाद वो उसका खास गुर्गा बन गया और गैंग के लिए वसूली करने लगा। ऐसा कहा जाता है कि जब नीतू जेल जाता था तो नीरज ही गैंग का संचालन करता था और वसूली के धंधे में वो जम गया। वहीं कुछ समय बाद नीतू से अलग होकर नीरज ने अपने गैंग बना लिया। दोनों के बीच संघर्ष शुरू हुआ तो सबसे पहले नीतू ने साल 2012 में नीरज के करीबी अजय उर्फ सोनू दादा की हत्या कर दी। दोनों गैंग के बीच गैंग वॉर छिड़ गया, लेकिन इसी बीच दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने 2013 में नीतू को एक एनकाउंटर में मार गिराया। इसके बाद नीरज और neetu dabodia gang के बीच जंग जारी है। इसके चलते अब तक कई लोग मारे जा चुके हैं। वहीं neeraj bawana और लॉरेंस बिश्नोई के गैंग के बीच लगातार कुछ न कुछ लड़ाइयाँ चलती रहती हैं और कहीं ना कहीं से खबर आती रहती है कि इस गैंग के मेंबर ने उस गैंग के मेंबर को मार दिया है।